हरे किष्णा यह हिंदी अनुवाद है श्री धर्मविरदास प्रभुद्वारा दिये गए प्रवचन का जिसका शिरिशक है धर्मविरदास कृष्ण के पवित्र नाम में विश्वा स्थापित करना भाग दो हरे कृष्णा प्रियसदस्या आज मैं यह बताने जा रहा हूँ कि वास्तव में आप सभी जो महामंत्र का जब कर रहे हैं आपको पवित्र नाम के प्रती स्वाद या रुची क्यों नहीं है आप में से ज़्यादा तर सोचते हैं कि आप इन सभी वर्षों में हरी नाम का जब कर रहे हैं लेकिन आप केवल नाम अपराध ही कर रहे हैं नाम अपराध मतलब श्री हरिनाम के प्रती अपराधी प्रवृत्ति को सुचित करता है अब मैं जैवधर्म नाम गरंत से अनंतदास बाबाजी वह उनके एक छात्र यादव दास के साथ हुई वारताला पेश करने जा रहा हुँ यादव दास ने पूछा कि आप उस सन्यासी को क्या कहेंगे जो ब्रह्मचरे की शपत को तोड़ देता है अनंतदास बाबाजी ने जवाब दिया कि ऐसे व्यक्ति को वांटाशी कहा जाता है जो अपना खुद का ही उल्टी को ही खाता है यादव दास क्या इन लोगों को अब वैश्णव माना जाता है अनंतदास बाबा जी जब वे शास्त्र और वैश्णव धर्म के विपरित कारे करते हैं तो उनके संग से क्या फाइदा होगा उन्होंने शुद्ध भक्ति को छोड़ दिया है और एक पाखंडी जीवन शैली अपनाई है यादव अनंतदास बाबा जी ने उत्तर दिया हरिनाम और नाम अपराध दो अलग अलग चीज़े हैं शुद्ध हरिनाम आपराधिक जब से काफी अलग है जिसकी केवल बाहरी परस्तिती हरिनाम के जैसे दिखाई दिती है यादवदास ने पूछा क्या ऐसे व्यक्ति का घरेलू जीवन कृष्ण केंद्रित है जवाब कभी नहीं कृष्ण के परती केंद्रित घरेलू जीवन में पाखंड के लिए कोई जगह नहीं है यादवदास जी ने पूछा क्या इसा व्यक्ति गुरहस्त भक्त से कम है अनंतदास बाबा जी ने कहा उन्हें भक्त भी नहीं माना जाता है इसलिए हम उन्हें किसी भी भक्त से तुलना नहीं कर सकते हैं यादवदास जी ने पूछा उसमें फिर कैसे सुधार किया जा सकता है अनंतदास बाबा जी ने कहा उन्हें फिर से एक भक्त के रूप में तब गिना जाएगा जब वह सभी अपरादों को छोड़के लगातार श्री हरिनाम का जब करेंगे और पश्चात आपके आसु बहाएंगे इस वारतालाप से यह सपष्ट है कि आप में से अधिकामश हरिनाम का जब नहीं कर रहे हैं और इसलिए हम में से अधिकामश का जब करने में कोई भी रुची नहीं है इसलिए शिलप रभुपाद ने हमें इसकौन में सिखाया है कि हमें पवित्र नाम के खिलाफ जो दस अपराद है उन्हें समझने के लिए हर सुबह प्रार्थनाओं का गान करना चाहिए दुरभाग्यवश हम में से अधिकाम्ष सिर्फ तोते की तरह प्रार्थना करते हैं और तथाकतित वरिष्ट भक्त भी तोते की यी तरह इन प्रार्थनाओं का गान करते हैं दरसल जो सारी प्रार्थनाएं हम इसकौन में गाते हैं वो एक तोते की तरह गाते हैं जैसे गुरु अश्टकम, तुलसी प्रार्थना और शिक्षाश्टकम जैसा कि मैंने देखा है कि आप में से अधिकाम्ष को शुरुवात से ही शुद्ध कृष्ण चेतना में फिरसे प्रशिक्षित करने के आवश्शकता है यह उन सदस्यों को पुनशिक्षित करने के लिए एक बड़ा काम है जो पहले ही गलत तरीके से प्रशिक्षित किये गए है याद रखें कि आप सभी सिर्फ सदस्य है आप में से कोई भी भक्त नहीं है कोई कपड़े और तिलग धारन करने से भक्त नहीं होता है Hare Krishna